Welcome to INEXT exam. आज है 23 अक्टूबर 2022 और 23 अक्टूबर 2022 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज के इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारी पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय हकलाहट जागरूकता दिवस कब मनाया गया है? तो अभी 22 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय हकलाहट जागरूकता दिवस मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। हकलाना ये बोलने से संबंधित एक विकार होता है और इस विकार से जो लोग पीड़ित होते हैं उनको कई जगह शर्मिंदगी का सामना करना पड़ता है। एक्चुअल में आपने देखा होगा बहुत सारे लोग बोलते टाइम हकलाते हैं। जब वो बोलते टाइम हकलाते हैं तो कुछ लोग ऐसे रिएक्शन दे देते हैं कि उनको शर्मिंदगी महसूस होती है। तो अंतर्राष्ट्रीय हकलाहट जागरूकता दिवस ऐसे लोगों के प्रति जागरूकता बढ़ाने के लिए और इन लोगों को समाज में समान अधिकार देने के लिए मनाया जाता है। तो ये याद रखिए, अंतर्राष्ट्रीय हकलाहट जागरूकता दिवस ये 22 अक्टूबर को मनाया जाता है। अब ये इंपॉर्टेंट डे वाला क्वेश्चन है, तो अक्टूबर में अभी तक जितने भी इंपॉर्टेंट डे मनाए गए हैं सारे मैंने यहाँ पे बिल्कुल सीक्वेंस में लिखे हैं। आप वीडियो को पॉज करिए और अक्टूबर के सारे इंपॉर्टेंट डे एक बार आप खुद से रिवाइज करिए। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने कहा मिशन लाइफ मूवमेंट शुरू किया है? तो अभी गुजरात के केवड़िया में प्रधानमंत्री मोदी ने मिशन लाइफ मूवमेंट शुरू किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। क्लाइमेट चेंज से संबंधित है ये मिशन लाइफ मूवमेंट और इसमें यूनाइटेड नेशन के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुटेरस और 120 देशों के राजदूतों ने भी पार्टिसिपेट किया है। तो ये आपको याद रखना है, मिशन लाइफ मूवमेंट ये अभी गुजरात के केवड़िया में शुरू हुआ।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एफ ए टी एफ ने किस देश को चार साल बाद ग्रे लिस्ट से हटाया है? तो अभी एफ ए टी एफ ने पाकिस्तान को अपनी ग्रे लिस्ट से चार साल के बाद हटाया। तो इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही है। अच्छा, इसके बारे में मैंने आपको पहले भी बताया है, एफ ए टी एफ की ग्रे लिस्ट ये क्या होती है? तो ऐसे देश जो अपने यहाँ टेरर फंडिंग को रोकने में असमर्थ रहते हैं, मनी लॉन्ड्रिंग को रोकने में असमर्थ रहते हैं, ऐसे देशों को एफ ए टी एफ अपनी ग्रे लिस्ट में शामिल कर देता है। अच्छा, एफ ए टी एफ ने इन देशों को अपनी ग्रे लिस्ट में शामिल कर दिया, तो इस ग्रे लिस्ट में शामिल होने से फायदा क्या होता है? इसमें शामिल होने से सिर्फ घाटा होता है, सिर्फ और सिर्फ घाटा होता है। और ये घाटा चार साल से पाकिस्तान ने झेला है। जब कोई देश इस ग्रे लिस्ट में शामिल हो जाता है तो उसको कोई बाहर से मदद नहीं मिलती, कोई भी फंडिंग नहीं मिलती। एफडीआई का सबसे बड़ा लॉस होता है उसको, क्योंकि जब वो देश अपने यहाँ टेरर फंडिंग को रोक नहीं पा रहा तो कोई देश क्यों वहां पे इन्वेस्ट करेगा, कोई बाहर की कंपनी क्यों इन्वेस्ट करेगी? तो उस देश को सिर्फ और सिर्फ घाटा होता है। तो एफ ए टी एफ की ग्रे लिस्ट में पाकिस्तान चार साल से था, अभी इसको बाहर कर दिया गया है। तो अब एफ ए टी एफ की ग्रे लिस्ट से पाकिस्तान बाहर हो गया है। एफ ए टी एफ यानी कि फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स, इसकी स्थापना कब हुई? 1989 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? पेरिस में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? टी राजा कुमार। कौन है? टी राजा कुमार। अब ग्रे लिस्ट से पाकिस्तान बाहर हुआ है, तो ये है मैप में पाकिस्तान। पाकिस्तान की कैपिटल क्या है? इस्लामाबाद। पाकिस्तान की करेंसी क्या है? पाकिस्तानी रुपया। पाकिस्तान के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? शहबाज शरीफ। और पाकिस्तान के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? आरिफ अल्वी। अभी बाबर आजम को सितारा इम्तियाज सम्मान से सम्मानित किया गया। पाकिस्तान की सेना के लेफ्टिनेंट जनरल आसिफ गफूर को क्वेटा में बारहवीं कोर कमांडर के तौर पर नियुक्त किया गया। पाकिस्तान की पहली महिला हिंदू उप पुलिस अधीक्षक बनी है मनीषा रोपेटा। भारत और पाकिस्तान के बीच बैक चैनल वार्ता का नेतृत्व करने वाले सतिंदर लांबा का इक्यासी वर्ष की उम्र में इसी साल निधन हुआ। और वेस्ट इंडीज के पूर्व कप्तान डेरेन सैमी को सितारा ए पाकिस्तान पुरस्कार मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में चौदहवां जनजाति युवा आदान प्रदान कार्यक्रम कहाँ आयोजित हुआ? तो अभी नई दिल्ली में चौदहवां जनजाति युवा आदान प्रदान कार्यक्रम आयोजित हुआ। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। इस युवा आदान प्रदान कार्यक्रम का पर्पज क्या है? तो आदिवासी युवाओं को देश की समृद्ध विरासत के प्रति संवेदनशील बनाना और उन्हें विविधता में एकता की अवधारणा को समझने में सक्षम बनाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने अपने कर्मचारियों के लिए पुरानी पेंशन योजना की वापसी की है? तो अभी पंजाब सरकार ने अपने कर्मचारियों के लिए ओल्ड पेंशन स्कीम की बहाली की। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। इससे पहले राजस्थान, छत्तीसगढ़ और झारखंड अपने कर्मचारियों के लिए ओल्ड पेंशन स्कीम बहाल कर चुके हैं और अब दिवाली पर पंजाब ने अपने कर्मचारियों के लिए ओल्ड पेंशन स्कीम लागू कर दी है। अब पंजाब तो ये है मैप में पंजाब। पंजाब की कैपिटल क्या है? चंडीगढ़। पंजाब के चीफ मिनिस्टर कौन है? भगवंत मान। और पंजाब के गवर्नर कौन है? बनवारी लाल पुरोहित। अभी एशिया के सबसे बड़े कंप्रेस्ड बायोगैस प्लांट का उद्घाटन पंजाब में हुआ। पंजाब चार बागवानी एस्टेट स्थापित करेगा। पंजाब सरकार ने राष्ट्रीय पुरस्कार प्राप्तकर्ताओं को मासिक वजीफा देने की घोषणा की है और पंजाब में एक विधायक एक पेंशन स्कीम लागू हुई। पंजाब ने फ़िज़िकल स्टाम्प को पूरी तरह से खत्म कर दिया है। फ़िज़िकल स्टाम्प जैसे अभी तक क्या होता था, जैसे किसी ने पंजाब में कोई रजिस्ट्री कराई तो उसको स्टाम्प खरीदने होते थे। वो स्टाम्प पहले फिजिकली मिलते थे, बैंक से मिलते थे और ट्रेजरी से भी मिलते थे। अब क्या है, सिर्फ़ ए स्टाम्प वहाँ पे लागू हो गया है। आपको सिर्फ़ ऑनलाइन ए स्टाम्प खरीदना है, कोई भी फ़िज़िकल स्टाम्प नहीं खरीदना है। तो फ़िज़िकल स्टाम्प को पंजाब ने पूरी तरह खत्म कर दिया है और वहाँ पे ए स्टाम्प प्रणाली लागू हो गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में क्वालिटी काउंसिल ऑफ़ इंडिया के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो अभी Jakshay Shah quality council of India के नए अध्यक्ष बने। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये हैं जक्षय शाह और यही क्वालिटी काउंसिल ऑफ़ इंडिया के नए अध्यक्ष बने। अच्छा, अभी अडानी एयरपोर्ट होल्डिंग्स के सीईओ के रूप में अरुण बंसल को नियुक्त किया गया। भारती दास ने नए लेखा महानियंत्रक के रूप में कार्यभार संभाला। बीसीसीआई के छत्तीसवें अध्यक्ष के रूप में रोजर बिन्नी को चुना गया और पेटीएम पेमेंट बैंक ने दीपेंद्र सिंह राठौर को अंतरिम सीईओ नियुक्त किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में वन्यजीव बोर्ड ने किस राज्य में दुर्गावती टाइगर रिजर्व को नए टाइगर रिजर्व के रूप में मंजूरी दी? तो अभी वन्यजीव बोर्ड ने मध्य प्रदेश में दुर्गावती टाइगर रिजर्व को नए टाइगर रिजर्व के रूप में मंजूरी दी। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब मध्य प्रदेश, तो ये है मैप में मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश की कैपिटल क्या है? भोपाल, और भोपाल में है भोजताल। मध्य प्रदेश की चीफ मिनिस्टर हैं शिवराज सिंह चौहान और मध्य प्रदेश के गवर्नर कौन है? मंगू भाई सी पटेल। अच्छा, अभी मध्य प्रदेश हिंदी में मेडिकल और इंजीनियरिंग की शिक्षा देने वाला पहला राज्य बना। छठवीं राष्ट्रीय महिला मैराथन 2022 का आयोजन मध्य प्रदेश में किया गया।
स्वच्छ सर्वेक्षण 2022 में देश का सबसे स्वच्छ राज्य मध्य प्रदेश को घोषित किया गया। अडानी ग्रीन्स ने मध्य प्रदेश में 325 मेगावाट की पवन ऊर्जा परियोजना शुरू की है। अच्छा, मध्य प्रदेश में कान्हा, बांधवगढ़, माधव, संजय, पन्ना और सतपुड़ा नेशनल पार्क हैं। कूनो नेशनल पार्क ये भी मध्य प्रदेश में है। जो नामीबिया से अभी चीते लाए गए वो मध्य प्रदेश के कूनो नेशनल पार्क में ही छोड़े गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने प्रदूषण मुक्त दिवाली को अभियान शुरू किया है? तो अभी दिल्ली सरकार ने प्रदूषण मुक्त दिवाली को अभियान शुरू किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। दिल्ली में कनॉट प्लेस पर इक्यावन हजार दिए जलाकर ये प्रदूषण मुक्त दिवाली अभियान शुरू किया गया है। अब दिल्ली तो महिला एवं बाल विकास मंत्रालय द्वारा पोषण उत्सव का आयोजन नई दिल्ली में किया गया। दिल्ली के उपराज्यपाल ने कम्युनिटी पुलिसिंग पहल बे केयर शुरू की। एशियन वस्त्र सम्मेलन का नौवां संस्करण नई दिल्ली में आयोजित हुआ और अरविंद केजरीवाल ने make India number one mission शुरू किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2023 से किस शहर में दिवाली पर स्कूलों में अवकाश रहेगा? तो न्यूयॉर्क के मेयर ने यह घोषणा की है कि 2023 से न्यूयॉर्क में दिवाली पर स्कूलों में अवकाश रहेगा। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। शहर के मेयर एरिक एडम्स ने यह घोषणा की है कि न्यूयॉर्क में अगले साल से दिवाली पर अवकाश रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सीसीआई ने किस कंपनी पर तेरह सौ सैंतीस करोड़ रुपए से अधिक का जुर्माना लगाया? तो सीसीआई यानी कि कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया, इसने अभी गूगल पर तेरह सौ सैंतीस करोड़ रुपए से अधिक का जुर्माना लगाया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। बहुपक्षीय बाजारों में अपनी मजबूत स्थिति का दुरुपयोग करने का दोषी पाया गया है गूगल को, इसीलिए सीसीआई ने गूगल पर तेरह सौ सैंतीस करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया। अच्छा, गूगल तो गूगल के सीईओ कौन है? सुंदर पिचाई। कौन है? सुंदर पिचाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में फायर वोल्ट ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया? तो फायर वोल्ट ये वियरेबल वॉचेस बनाती है, यानी कि जो स्मार्ट वॉच होती है उस तरह की वॉच और बैंड बनाती है। इसने अभी विजय देवरकोंडा को अपना नया ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अच्छा, आपको कुछ याद आया? अभी कुछ टाइम पहले मैंने आपको बताया था कि फायर वोल्ट ने कियारा आडवाणी को भी अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया। तो अब कियारा आडवाणी भी फायर वोल्ट की ब्रांड एम्बेसडर हैं, विजय देवरकोंडे भी इसके नए ब्रांड एम्बेसडर बन गए हैं। अच्छा, ये कंसेप्ट क्या है ब्रांड एम्बेसडर का? कंपनियाँ ब्रांड एम्बेसडर क्यों बनाती हैं? सपोज आपकी कोई कंपनी है, वो कोई एक वॉच बनाती है, मान लो वो आपकी कंपनी वॉच बनाती है। अब आपको अपनी वॉचेस बेचनी है, पूरे देश में बेचनी है, आप उसका प्रचार कैसे करोगे?
तो आप क्या करोगे, कोई ऐसा व्यक्ति चुनोगे जिसको पूरा देश जानता हो, जिसको लोग फॉलो करते हो, यंगस्टर फॉलो करते हो, क्योंकि आपका ये जो प्रोडक्ट है ये यंगस्टर के लिए है। तो आप ऐसे व्यक्ति को ढूंढोगे जिसको पूरा देश रोल मॉडल मानता हो, जिसे फॉलो करता हो। तो कंपनियाँ क्या करती हैं, ऐसे व्यक्ति को ब्रांड एम्बेसडर बनाती हैं जिनकी रीच बहुत होती है, जिनको लोग फॉलो करते हैं, जो जो वो काम करते हैं वही लोग करने की कोशिश करते हैं। अब जैसे ये विजय देवरकोंडे ब्रांड एम्बेसडर बनाए गए, अब ये फायरबोल्ट की वॉच बांधेंगे और उसको दिखाएँगे तो लोग क्या करेंगे, फायरबोल्ट की वॉच खरीदेंगे। तो यही होता है ब्रांड एम्बेसडर बनाने का कॉन्सेप्ट। कंपनियाँ अपने प्रचार के लिए, अपनी रीच बढ़ाने के लिए ब्रांड एम्बेसडर बनाती हैं। तो अब फायरबोल्ट के ब्रांड एम्बेसडर विजय देवरकोंडे भी हैं और कियारा आडवाणी भी हैं। अच्छा, अभी बंधन बैंक ने सौरभ गांगुली को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया था। ओमारा डेट्स ने अमिताभ बच्चन को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया। वाक करो, ये फुटवियर की कंपनी है, इसने अजय देवगन को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया। गल्फ ऑयल ने स्मृति मंधाना को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया। फायरबोल्ट ने अभी विजय देवरकोंडे से पहले कियारा आडवाणी को ब्रांड एम्बेसडर बनाया था। और हीरो मोटोकॉर्प ने अपना नया ब्रांड एम्बेसडर रामचरण को घोषित किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पीएमएवाई यानी कि प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन अवार्ड्स 2021 में किसे सर्वोच्च सम्मान मिला है? तो सर्वोच्च सम्मान उत्तर प्रदेश को मिला। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। उत्तर प्रदेश पहले पे है, मध्य प्रदेश दूसरे पे है और तमिलनाडु तीसरे पे है। अब प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन अवार्ड्स में उत्तर प्रदेश टॉप पर है, तो ये है मैप में उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश की कैपिटल क्या है? लखनऊ। और लखनऊ किस नदी के किनारे स्थित है? गोमती नदी के किनारे स्थित। उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर हैं योगी आदित्यनाथ। उत्तर प्रदेश की गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल। उत्तर प्रदेश का राजकीय पशु है बारहसिंगा, राजकीय पक्षी है सारस या क्रौच, राजकीय पुष्प है पलास और राजकीय वृक्ष है अशोक का वृक्ष। अभी उत्तर प्रदेश सरकार ने पहली बार महिला पीएसी बटालियन के गठन की घोषणा की। उत्तर प्रदेश सरकार ने सोलर रूफ टॉप प्रोजेक्ट शुरू करने का निर्णय लिया। उत्तर प्रदेश को आयुष्मान उत्कृष्ट पुरस्कार 2022 मिला और उत्तर प्रदेश सरकार मातृभूमि योजना पोर्टल लॉन्च करेगी। अच्छा, उत्तर प्रदेश में दुधवा नेशनल पार्क है, कतरनिया घाट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और पीलीभीत टाइगर रिजर्व है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत और किस देश की सेनाओं ने टाइगर ट्रम्प अभ्यास किया है? तो अभी अपने देश भारत और अमेरिका की सेनाओं ने विशाखापट्टनम में टाइगर ट्रम्प नाम का अभ्यास किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अच्छा, वैसे इंडिया और अमेरिका के बीच में कौन-कौन सी एक्सरसाइज होती हैं? कोप इंडिया, टाइगर ट्रम्प, वज्र प्रहार और युद्ध अभ्यास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में ट्रीज बियॉन्ड फॉरेस्ट कार्यक्रम किस राज्य में शुरू हुआ है? तो अभी असम में ट्रीज बियॉन्ड फॉरेस्ट कार्यक्रम शुरू हुआ। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है।
ट्रीज बियॉन्ड फॉरेस्ट कार्यक्रम, इसका पर्पज क्या है? किसानों, कंपनियों और निजी संगठनों को राज्य के पारंपरिक जंगलों के बाहर वृक्षों के आवरण का विस्तार करने के लिए एक साथ लाना, इसका मेन पर्पज है। अब असम, तो ये है मैप में असम। असम की कैपिटल क्या है? दिसपुर। असम के चीफ मिनिस्टर कौन है? हेमंता बिस्वा शर्मा। और असम के गवर्नर कौन है? जगदीश मुखी। अच्छा, अभी कट्टी बिहू त्योहार असम में मनाया गया। गृह मंत्री अमित शाह ने असम में पुलिस अधीक्षकों के सम्मेलन का उद्घाटन किया। असम राज्य सरकार ने विद्यारथ स्कूल ऑन व्हील्स परियोजना शुरू की। पवन कुमार बोर ठाकुर असम के नए मुख्य सचिव नियुक्त हुए और असम के मुख्यमंत्री ने 1000 मॉडल आंगनवाड़ी केंद्रों का शुभारंभ किया। असम में काजीरंगा, मानस, ओरंग, नामेरी, डिब्रू सैखोवा, रायमोना और देहिंग पटकई नेशनल पार्क हैं। ये असम के इंपोर्टेंट नेशनल पार्क हैं, जिसमें से काजीरंगा नेशनल पार्क ऐसा नेशनल पार्क है जो सैटेलाइट फोन से कनेक्ट हो चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत के पहले माइग्रेशन मॉनिटरिंग सिस्टम का उद्घाटन कहाँ हुआ है? तो अभी मुंबई में भारत के पहले माइग्रेशन मॉनिटरिंग सिस्टम का उद्घाटन हुआ, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि पांचवें खेलो इंडिया यूथ गेम्स कहाँ आयोजित किए जाएंगे? तो अभी मध्य प्रदेश में आठ जगहों पर पांचवें खेलो इंडिया यूथ गेम्स आयोजित किए जाएंगे। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज्यादा से ज्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीजें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में हुरून रिपोर्ट के अनुसार भारत के सबसे उदार व्यक्ति कौन बने? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज की इस वीडियो का टारगेट है चालीस हज़ार लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो।
आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आपसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। NEXT EXAM always with you. Thanks for watching.